क्या आपको पता है बरेन इस टोग एक ऐसे विमारी है जिससे हरव साल लगभग ना जाने कितने इंसानों का मौत होता है और ये मौत इतना दर्दनाक होता है कि आप आइडिया भी नहीं लेगा सकते हो तो आज इस विडियों आपको वताओंगा कि बरेन इस टोग आखे होता चाहिए सब कुछ में आपको in detail में इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो को पूरा at the end तक जरूर देखो अगर आप चैनल बनना है तो जहांगे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं आप सभी को पता है कि बेंड में हमसर ब्लाड फ्लोर होता रहता है और इस ब्लाड के जेरिये ही oxygen and nutrition बेंड में पहुंचता है वो एक मिनिट के अंदर ही मरना स्टार्ट कर देता है मतलब जो brain cells होता है न वो damage होता रहता है जब उसको nutrition oxygen नहीं मिल पाता है and इस condition को कहा जाता है brain stroke brain stroke means brain में ब्लाड का फ्लोर रुख जाना and इस बजाए से जो nutrition जो oxygen होता है वो सही से नहीं पहुंच वाता है उसको medical treatment and उस टेम आप कुछ कर सकती हो जिसके जरिये आप वो जो बेर इस्टोक का पैसेंट है उसको बचा सकती हो मैं आपको बताओंगा वो वीडियो के आखिर में तो यह जो बेर इस्टोक हो था इसका कुछ symptoms होता है मतलब कुछ symptoms के जरिये अप यह पताओं लगा सकती हो कि बेर इस्टोक इसको होगा या नहीं होगा या है सबसे पहले आपको यह बात ध्याना रखना होगा कि अगर कोई अब किसी के साथ बात कर लियो और बढकर निक्र पारियों अपका जो बीच बीच में जुबान अटक कर आया जुबान अटक में जो बोलना चाहते हैं वह नहीं बोल पाते हो जो दूसरे आपको कहते हैं ऐस आप अब टीक से सुनने ही पाते हो तो उस condition में क्या हो जाता है क अगर किसी वजया से ब्रेंड में कोई पॉब्लम आता है तो यह सब ठीक से नहीं कर पाएगा बेंड ना तो इस बज़े से जो बोलने में पॉब्लम आता है या सुनने में पॉब्लम हो जाता है अगर किसी भी इंसान का अगर किसी को देखने का पॉब्लम होता है मतलब किसी भी चीज अगर माली जब देख रहे हो तो उसको धूला देखते हो आप पानली जो कोई भी चीज में देखता हूं मतलब यह चीज में अगर में देखता हूं ना तो उसको धूला पनना जराता है अगर आप वीडियो देख रहे हो ठीक से आपको तो किलियर सब कुछ दिखाए देगा लेकिन जो बैनिस्टोक सिंटम्स होता है उसमें वह इंसान क्या करेगा ओ ठीक से देखी नहीं पाएग और तो अलग बात है कि देखने का पॉब्लेम होता है तो आको का पॉब्लेम होता है या जो डक्तर होता है वो चाङ्जा कुछ अलग मतलब साजस्ट करता हैे आ нिसक भी बहुत-थाल गपर्ल मोता है वह अलग बात है लेकिन अगा सठेज Gömosy में मतल़ कई चीज कर रहे हो हुआ है तो भी एक सिं त्थक होता है बैर्स ऐब स्टोख की कि जब इस टहुवान था तो फॉट हुवी चाहिए लेकिन ज्यादा लिडार जुट है उसका पिसा जहल नए पाओ कई तो वह करता है यहादा सब्सक्ष यहादता ना है याप कोई चीज कर रहे हो ड्राइविंग कर रहे हो मन लिजब साइकल चला रहे हो एंड उस टैन आपको जो बैलन्स होता हो भी कर जाता है तो भी एक फिंदम्स होता है बैस्टोक का नाव इसका क्या रिस्क फैक्टर होता है मतलब किसको सबसे ज्यादा पॉब्लेम या खत् इससे आपको भी बैन इस्टोक ना हो नंबर टू हाउट डेसेस जिफ़ीन कहाला हार डीसज रहाता है हुन अले जब कुछ दिन के अंतर अंतर ॹुकराथा सब्ध मारी नचनल पिल डिया है तो ऊंतरा मुर्श्य ठीटोक के Сब्यों का त्य्सक जो जो बट कंटल विट होता है हिस्ट्री ओप टी आई एस मतब ट्रांजिसेंट इसकेमिक एटक्स इसका मतलब यह है कि अगर किसी का फैमिली हिस्ट्री में बेर्ड इस्टोप या टी आई एस का पॉब्लेम होता है तो उसको भी होने का पॉसिबिल्टी ज्यादा बन जाता है सबसे आखिर में हाई कोलेस्ट्रोल लीपीड ना आपको क्या करना चाहिए जब किसी का बेर्ड इस्टोप हो जाता है या आप कैसा प्रिवेंट कर सकतो बेर्ड इस्टोप नमबर वान जो सब आपको मैंने रिस्पेक्टर बताया उन सभी को कम करना होगा जाहिर से बात है अगर आप आपका बेर्ड को हेल्दी रखना चाहते हो नमबर टू किसी भी तरह का सिच्वेसे ने अगर ओ सेंटम्स जो आपके सामने में डिसकस के अभी अगर दिखा जाता है किसी इंसान के बीच में या किसी इंसान के अंदर तो तुरान आपको किसी भी वेरिफाइड फेजेशन से कंसर्ड करना होगा एंड बेन का जो स्पेसालिस्ट हो था उसको दिखाना बड़ेगा इसे वो आपको ट्रीटमेंट करके या कुछ एक्जामाइन करके बता देगा कि आपका बेर्ड हेल्दी है या नहीं है तो यह था मेरा छोड़ा सा जानकरी बेर्ड स्टो अब कर लिजेए और कोई भी क्वेस्टिन कोई डाउट अगर आपको इस वीडियो से रहाता है तो मुझे जरूरा कॉमेंट कीजिए आप इंस्टाग्राम पे भी मुझे पूच सकते हो इंस्टाग्राम आइडी में आपका डिस्प्ले में दे दूँगा एंड मैंने रिसं अगर हो जाता है तो उसको कैसे प्रिमेंट करें डिस्क्राप्शन में वीडियो का लिंक में दे दूँगा तभी तक इस वीडियो में इतने ही वीडियो देहने के लापका बहुत बाग सुक्रिया आपके सब्सक्राइब निक्स गुरह तब देक लिए बाई